बॉलिवुट की हर खबर के लिए प्रस कीजिए बेल आइकन और जुड़े रहे वाट्सप बॉलिवुट के साथ नैंतारा समंतारू प्रभू पुजा हेगडे और भी हाइस पेड एक्रिस साउथ इंडस्टी की साउथ फिल्म इंडस्टी की नमबर वन एक्ट्रिस नैंतारा वास्तों में गलती से एक फिल्म स्टार बन गए थी ए-लिस्टर एक्ट्रस के सात्थ एक्टिंग करने से लेकर उनकी फिल्मू के शेरू बनने तख नैंतारा ने एक लमबा सफ्रते कीया है रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने जैमरवी के साथ अपनी आने वाली फिल्म के लिए 10 करूर रुपे चार्ज किये हैं समन्था रूत प्रभू समन्था ने एक मौडल के रूप में अपने करियर की शुरुवात की थी उनकी पहली फिल्म ने देशक गौतम मैनन की तेलगू फिल्म ये माया चेसावे थी जिसमें लोगों ने एक्टरिस को नोटिस किया था तब से उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा वह पर फिल्म तीन से पाच करूर रुपे चार्ज करती है पुजा हेगडे अलु अरजुन के साथ सुपर हिट फिल्मों में अक्टिंग करने के बाद पुजा हेगडे एक बार फिर बॉलिवुड में आने वाली है कभी इत कभी दिवाली में सल्मान खान के साथ वह पर फिल्म पाच करूर रुपे चार्ज करती है रकूल प्रीत सिंग रकूल प्रीत ने एक्स्ट्रा पॉकेट मनी कमाने के लिए कन्नड फिल्म इंडस्टी में शुरुआत की बाद में उन्हें एसास हुआ कि साथ इंडस्टी फिल्म में कितनी बड़ी है और उन्होंने अपने काम को गंभी इता से लेना शुरू किया वो पर फिल्म 3.5 करोड रुपे चार्ज करती है तमना भाटिया तमना ने 15 साल की उम्र में अपनी शुरुआत के बाद से कई हिट फिल्मों में एक्टिंग किया वो साउथ इंडियन सिनिमा की सबसे अधिक पैसे पाने वाली एक्ट्रिस में से एक है वो पर फिल्म 3 करोड रुपे चार्ज करती है रश्मिका मंदाना बैक टू बैक हिट में एक्टिंग करने के बाद रश्मिका आज के सबसे अधिक मांग वाले एक्ट्रिस में से एक है वो पर फिल्म 3 करोड रुपे चार्ज करती है आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट कर जरूर बताएं और बाकी खबरों के लिए बने रहे वाट्स अप बॉलिवुड के साथ